बिहार में राम नौमी के दिन ग्यानिती स्मार्च को हुई हिंसा की आग बुच्छी भी नहीं थी कि शनिवार रात को फिर से बिहार के दो अलग-अलग हिस्सों में सासर और मिहार शरीफ में हिंसा हो गई वही इस मामले में लेकर अब राजनिती भी गर्मा गई है राजक के हालातों को लेकर जहां ग्रेमंत्र मिश्शा ने राजपाल राजिपाल राजended्र विश्वनाथ अर लेकर से बाचित की तो वही आरज्योडी ने अमिध शाह पर निशाना सादा है उत्तर के इंद्रिया मंत्री किरास सिंग ने सियम नितिश के स्टीफे की मांगी है आमित शाह की राज़पाल से बात चीट के बाद आरजेडी ने प्रतिक लिया जाहिद करते हुए कहा कि इडी और सीप्याई से मन भर गया हो तो अमित शाह के इंद्रिया सुरक्षावलों को बिहार बेच्टी की बात कर रहे हैं आरजेडी प्रवक्ता मृत इंजे दिवारे ने कहा है कि अमित शाह को बिहार की नहीं बलकि 40 लोग सबा सीटों की चिंता है उन्होंने कहा कि बिहार में नितिश और जिजस्वी के नैतरतों में कानून का राज है साथी कहा कि ग्रह मंत्री अम्भी जेपी स्षासित राज्यों में हिंसा की फिक्र करे उधर किंद्रिय मंत्री की रिराज सिंग ने सियम नितिश से स्टीफिय की मांग invitation किए उन्हें जानकारी नहीं है तो वहमुके मंत्री की ओबन बेठे हैं नितिश अपने पार से स्टीफा दे क्योंकि बिहार पूरी तरह से बंगाल के रास्ते पर जा रहा है बंगाल में जैसे हिंदू के साथ हो रहा है वही अब बिहार में शुरू हो चुका है बिहार में भी अब गजवा ए हिंद वालों का बोल बाला है कि इंद्रिय ग्रहमंत्रिया मिश्चाह ने रविवार को बिहार में सांप्रतायक इंसा की घटनाओं पर चिंता अब्यक्त की और इस्तिती का जाजा लेने के लिए राजेपाल राजेंद्र विश्वनात अरलेकर्द से बात की बिहार के जन्रता बीजेपी को वोट नहीं कर रही इससे वह बेचैन है कॉंग्रेस की प्रदेश प्रवक्ता असित नातिवारी ने मिवाधित बयान देते हुए कहा उन्होंने सवाल पूछते हुए कहा कि अमित्शाह उत्रप्रदेश की कानुन व्वस्था पर बहां के राजेपाल से बातच्छित क्यों नहीं करती यूपे में किंद्री अर्दसाइनिक बलो की संख्या क्यों नहीं बढ़ाएगी लेकिन वह बिहार में अर्दसाइनिक बलो की संख्या बढ़ाएंगी क्योंकि यहां की जनरता बीजेपी को वोट नहीं करती बिहार में राम नौमी हिंसा पर कॉंग्रेस नेता कमलनाथ ने कहा कि इतने सालों से राम नौमी पर जलूस निकल रहे हैं तब तो हिंसा नहीं हुई यह सब अब इसले हो रहा है क्योंकि दो हजार चॉबिस का चुना नजदी का आ रहा है